Hi everyone, so guys welcome back my YouTube channel. So guys आज के इस video में हम लोग बात करने वाले हैं तारपीन और MITTI TEl के उपयोग। सो गाइस तारपीन और MITTI TEl का हम लोग SCREEN PRINTING में कहाँ पर यूज कर सकते हैं, इस video में पूरी जानकारी देने वाला हूँ। सो गाइस अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए होंगे तो इस video को लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए ताकि इसी प्रकार लेटेस्ट video आपको देखने को मिलते रहे। सो गाइस चलिए video को शुरू करते हैं। सो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं जन्मोत्सव एवं बर्थडे कार्ड। इस कार्ड की छपाई के लिए नॉर्मल हम MITTI TEl या तारपीन दोनों का उपयोग कर सकते हैं, इसमें किसी प्रकार की कोई परेशानी नहीं होती है। सो गाइस तारपीन या MITTI TEl आपको जो भी मार्केट में मिलता है, जो भी आपको अच्छा लगता हो, आप उसे लेकर आप अपने SCREEN PRINTING के काम में यूज कर सकते हैं। ये दोनों आपका एक ही काम करेगा, इसमें किसी प्रकार की कोई परेशानी या प्रॉब्लम नहीं होती है। सो गाइस आप किसी प्रकार की कार्ड की छपाई करते हैं तो इन दोनों का उपयोग कर सकते हैं आप अपने कलर को पतला करने के लिए और SCREEN PRINTING का काम आसानी से कर सकते हैं। इसमें किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होती है और आपका जो भी कार्ड होगा वो किसी प्रकार का ख़राब नहीं होगा। सो गाइस नॉर्मली बेसिक तौर पे जो SCREEN PRINTING का काम करते हैं उन लोग तारपीन या MITTI TEl का ही उपयोग करते हैं, इसमें कोई ज़्यादा अंतर नहीं होता है। नॉर्मली बस MITTI TEl में क्या होता है, थोड़ा स्मेल आ जाता है और तारपीन में कम स्मेल करता है। इसमें आपको किसी प्रकार की कोई परेशानी नहीं होती है। तारपीन या MITTI TEl का उपयोग कर आप SCREEN PRINTING का काम आसानी से कर सकते हैं। सो गाइस इस video के माध्यम से आपको पता चल ही गया होगा कि तारपीन और MITTI TEl में ज़्यादा अंतर नहीं होता है, बस इसका आपको सही से उपयोग करना आता हो और तारपीन और MITTI TEl का दोनों ही आप इस्तेमाल कर SCREEN PRINTING का काम आसानी से कर सकते हैं।